हेलो मॉमीज़, मैं Pinky स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Parents Help में। My Dear Parents, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय Shri Krishna, Radhe Radhe. My Dear Parents, आज मैं आपको अपनी Video में बताने वाली हूँ एक साल से लेकर दो साल तक के बच्चे को आप विंटर में कौन-कौन से फूड दे सकते हैं, कौन-कौन से नहीं देने हैं। ठीक है, तो सारे ही टॉपिक मैं यहाँ पर क्लियर कर दूँगी कि आपको क्या-क्या अपने बच्चे को खिला सकती हैं जो कि विंटर में बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपके बच्चे के लिए रहेगा। ठीक है, तो Video अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि Video को बीच में स्किप मत करिएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आती है कि मैम विंटर में हम अपने बच्चे को क्या दें, कहीं हमारे बच्चे को ठंड ना लग जाए और मेरे घर में तो इन सब चीज़ों को खाने के लिए मना करते हैं, ये मत खाओ वो मत खाओ। तो कहीं ना कहीं एक बॉन्डेशन बन जाती है जिसमें कि माँ यही सोचती है कि मैं अपने बच्चे को ये खिला दूँ और कहीं ये बीमार पड़ गया तो घर में सब फैमिली मेम्बर मुझे ही डांटेंगे, तो एक प्रेशर भी रहता है। ठीक है, तो थोड़ा सा आप, क्योंकि आप अपने बच्चे की माँ हैं, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपका बच्चा तंदुरुस्त रहे। हर सीज़न में जो भी खाना, जो भी फूड अवेलेबल होती है वो उनको खाए, ताकि बच्चा आपका क्या रहे, स्ट्रॉन्ग रहे, उसकी इम्यूनिटी बूस्ट रहे। हर माँ यही चाहती है। तो मैं यहाँ पर आपको यही बोलूँगी, प्लीज़ किसी के प्रेशर में आकर आप ये मत करिए कि बहुत सारी चीज़ों को स्किप करा दें। फिर जब आप जो भी सीजनल फ्रूट्स होते हैं, फूड होते हैं, उनको हम स्किप करा देंगे तो बच्चा फिर खाएगा क्या? ठीक है, उसको हैबिट कैसे होगी उस चीज़ को खाने के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पर हम शुरू करेंगे दूध से। ठीक है, तो आपको दूध कैसे देना है, दूध में आप बादाम का पाउडर मिलाकर अपने बच्चे को दीजिए, जिससे क्या होगा कि बच्चे को ठंड नहीं लगेगी और सर्दी खांसी में भी जो बादाम होता है बहुत ज़्यादा बेनिफिट करता है। तो आप अपने बच्चे को ये दे सकती हैं बादाम का पाउडर मिलाकर। साथ ही साथ सिंपल अगर आप बादाम का पाउडर नहीं देना चाहती तो आप और भी dry fruits का पाउडर बनाकर अपने बच्चे को दूध में मिलाकर दे सकती हैं। कोशिश करें बच्चे को दूध को आप गुड़ के साथ दें। सर्दियों में गुड़ बहुत ज़्यादा बच्चे के लिए फ़ायदेमंद रहता है। तो आप अपने बच्चे को बचपन से ही गुड़ के साथ दूध पिलाने की आदत डालें, क्योंकि एक साल का बच्चा है वो अलग से गुड़ को कट करके दूध नहीं पी सकता है, तो आप दूध में ही गुड़ मिलाकर अपने बच्चे को दे दीजिए। ठीक है, बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है बच्चों को सर्दियों में, सर्दी से भी बचाता है। अगर कफ है, अगर चेस्ट में बलगम जमा हो गई है तो वो भी बच्चे का निकल जाएगा। साथ ही साथ बच्चा ठीक से फ्रेश हो पाएगा, उसे आराम से पॉटी आएगी। ठीक, यहाँ पे हम बात करेंगे पानी। पानी आपको सर्दियों में एकदम फ्रेश पानी देना है या फिर बॉयल। देखिए, आप अगर बॉयल वाटर अपने बच्चे को देते हो तो वो जो भी खाना खा रहा है वो ठीक से डाइजेस्ट हो पाएगा और आपके बच्चे के बॉयल पानी पीने की भी आदत पड़ जाएगी। तो आप अपने बच्चे को कोशिश करें सर्दी सर्दियों में हल्का गुनगुना पानी ही दें, बच्चे के ऑल ओवर विकास के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है, ठीक है। तो जो भी आप खाना खिला रहे हैं हल्का गुनगुना पानी साथ में रखें, थोड़ा थोड़ा बच्चे को बीच बीच में पानी देते जाएँ और जब भी आपका बच्चा पानी मांगे तो आप बॉयल पानी ही बच्चे को दीजिए, ठीक है। अब हम यहाँ बात करेंगे एग की। आप अपने बच्चे को एग ज़रूर खिलाएं क्योंकि एग सर्दियों में बहुत ज़्यादा फ़ायदा रहता है। तो एग आपको एक ज़रूर अपने बच्चे को देना है, ठीक है। एग का जो वाइट वाला पोर्शन है थोड़े दिन आप उसको ना दें क्योंकि वो बच्चे को एलर्जी कर सकता है। कुछ दिन बाद धीरे धीरे आप उसे खिलाने की आदत डाल सकते हैं, ठीक है। पीले वाला जो पोर्शन होता है वो बहुत ज़्यादा प्रोटीन मीन्स बच्चे के अच्छे अच्छे विकास के लिए अच्छा रहता है। तो आप ये येलो पोर्शन है, यॉक जिसको बोलते हैं, वो आप अपने बच्चे को ज़रूर दीजिए। तो एक एग आप अपने बच्चे को ज़रूर खिला दीजिए। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो बिल्कुल आप अपने बच्चे को एक एग ज़रूर खिलाइए, बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। नॉन वेज में आप जो भी कुछ चीज़ें खा रहे हैं तो वो अपने बच्चों को थोड़ा थोड़ा ज़रूर ट्राई कराते रहिए, ठीक है। तो वो भी बच्चे के लिए अच्छा रहता है। फ़िश आप दे सकते हैं, लेकिन आप ज़रूर चेक ये चेक कर लें कि उसमें हाई मरकरी ना हो, मरकरी का लेवल क्या है, तो देख परख कर ही आपको अपने बच्चे को नॉनवेज देना है, क्योंकि मैं नॉनवेज के बारे में बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं रखती हूँ, ठीक है। तो मैं बस यही बताऊँगी, आप जो भी आप नॉनवेज दे रहे हैं तो पहले टेस्ट कर ले आपका बच्चे उसे डाइजेस्ट कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है, तो बहुत ध्यान से ही आपके अपने बच्चे को खिलाना है। तो एग के लिए मैं आपको यहाँ पर यही सजेस्ट करूँगी एग ज़रूर सर्दियों में खिलाएँ, ठीक है। अब हम बात करते हैं अनाज में, दालों में आपको अपने बच्चे को क्या देना है। देखिए ओट्स, ओट्स आप अपने बच्चे को ज़रूर खिलाइए सर्दियों में, बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है बच्चे की हेल्थ के लिए, बच्चे के ऑल ओवर विकास के लिए ओट्स के बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं। स्पेशली ओट्स पर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगी, लेकिन आप अपने बच्चे को ओट्स को दूध में मिलाकर सुबह सुबह मॉर्निंग में दे सकते हैं, अच्छा नाश्ता भी रहेगा, या फिर आप जिस भी टाइम अपने बच्चे को देना चाहें तब आप अपने बच्चे को दे सकते हैं। दलिया, दलिया आप बना रहे हो तो दूध के साथ ही दलिया दें। बहुत ज़्यादा अगर जिन माओ के बच्चे बहुत वीक रहते हैं, जिनका वजन नहीं बढ़ पाता, वो हफ्ते में चार या पाँच दिन भी अपने बच्चे को दलिया खिला रही हैं दूध के साथ, तो वो धीरे धीरे अपने बच्चे में इम्प्रूव पाएंगे कि उनका वजन बढ़ता रहता है, ठीक है। तो विंटर में दलिया भी बहुत अच्छा रहता है। खिचड़ी आप दीजिए, खिचड़ी भी बढ़िया रहती है। रागी भी आप दे सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए रागी कुछ किसी किसी बच्चे को सूट नहीं करती, उन्हें खाते ही सर्दी लग जाती है।
तो आप रागी अगर अपने बच्चे को दे रहे हैं तो ध्यान से दीजिए, एक दिन खिलाकर देख लीजिए। अगर उन आपको लग रहा है कि बच्चे को वो ठीक से पचा पाया है तो आप उसको अगले दिन भी दे सकते हैं या हफ्ते में 2 या 3 दिन अपने बच्चे को रागी खिला सकते हैं। तो सर्दियों में अगर आप चाहते हैं कि हैवी खाना जो कि बच्चे के लिए अच्छा रहता है, वो आपका रागी है, ओट्स है, खिचड़ी है, दलिया है, या आप सब दे सकती हैं। अगर चावल को लेकर इशू है कि चावल से बच्चे को सर्दी लग जाएगी, कोई सर्दी नहीं लगती। आप साउथ में देख लीजिए, बंगाल में देख लीजिए, बिहार में देख लीजिए, अपने यूपी में देख लीजिए, हर जगह चावल बहुत नेसेसरी रहता है और बच्चे के लिए अच्छा भी रहता है। तो आप बिल्कुल अपने बच्चे को चावल खिलाइए। आपको ये डाउट रहता है कि सर्दी लग जाएगी तो आप दोपहर के टाइम जब बच्चे को आप लंच दे रहे हो तो उस टाइम उसको रखिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। हम जब तक अपने बच्चे को खिलाएंगे नहीं वो उसे डाइजेस्ट कैसे करेंगे, उन बॉडी कैसे एक्सेप्ट करेगी उस चीज़ को। तो धीरे धीरे हैबिट डालिए, बच्चे को खिलाना आप ज़रूर स्टार्ट करिए। तो चावल आप बिल्कुल दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। साथ ही साथ बच्चे के खाने में दही ज़रूर होना चाहिए। दही के बारे में मैं हमेशा बोलती हूँ, नेचुरल वो प्रोबायोटिक है, बच्चे की हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो दही फ्रेश होना चाहिए, 2 या 3 दिन पुराना बिल्कुल नहीं हो, फ्रिज में रखा हुआ बिल्कुल नहीं हो। फ्रेश दही आप अपने बच्चे को दीजिए, बच्चे के लिए हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। बात करें सब्जियां, क्योंकि सर्दियों में सब्जियों की भरमार होती है। पालक है, मेथी है, बीन्स हैं, ये सब चीज़ें आप अपने बच्चे को बिल्कुल खिलाइए। मटर है, ये सब बच्चे की हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। तो आप जो भी वेजिटेबल है, जैसे मटर, गाजर, गोभी, पालक, इनको अच्छे से बॉईल कर कर आप इनका मिक्स सूप बना सकती हैं, पतला पतला सूप जिसमें पतली पतली कटी हुई सब्जियां हों। आप अपने बच्चे को बिल्कुल सूप बनाकर दीजिए। इनकी प्यूरी बनाकर आप दीजिए, मिक्स वेज प्यूरी दे सकती हैं, सूप बनाकर दे सकती हैं, ठीक है। कैसे बनाना है वो आप पर कम्प्लीटली डिपेंड कर करता है। तो जितनी भी सब्जियां हैं जो कि आपका बच्चा खा सकता है, खा सकता है या नहीं भी खा सकता है, खिलाइए। थोड़ा खाएगा, 1-2 चम्मच खाएगा, लेकिन उसको आदत पड़ेगी, अगले दिन वो प्रिपेयर होगा कि ये मुझे खाना ही खाना है, ठीक है। तो थोड़ा-थोड़ा आप ज़रूर अपने बच्चे को ये सारी चीज़ें खिलाते रहिए। खिलाओगे नहीं तो बच्चा उसे पचा नहीं पाएगा, उसे आदत नहीं पड़ेगी और बच्चे का इंटरेस्ट शो नहीं होगा, ठीक है। तो आप बिल्कुल थोड़ा बहुत खिलाइए, चाहे थोड़ा ही आपका बच्चा खाए। अब लास्ट में यहाँ पर मैं बात करूँगी फ्रूट्स के बारे में। फ्रूट्स को लेकर भी बहुत ज़्यादा चीज़ें होती हैं कि मैम सर्दियाँ चल रही हैं बच्चे को केला नहीं खिलाऊँ, सर्दियाँ चल रही हैं मैम बच्चे को अमरूद नहीं खिलाऊँ, सर्दियाँ हैं मैम बच्चे को ये नहीं खिलाऊँ। सब कुछ खिलाइए, कुछ नहीं होता। हाँ, अगर आपका बच्चा बार बार बीमार पड़ता है, उसे बार बार खांसी हो जाती है, बार बार सर्दी लग जाती है, हर वक्त उसकी नोज़ में म्यूकस भरा रहता है, तो ऐसे बच्चों के लिए आपको क्या करना है, कुछ सिलेक्टेड फ्रूट्स आप उनको दे सकती हैं। लेकिन फिर भी मैं आपको कहूँगी कि मिक्स फ्रूट्स क्यूब शेप में काट लीजिए, ठीक है, और दोपहर के टाइम थोड़ा थोड़ा अपने बच्चे को खिलाइए।
ठीक है। फिर इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है बच्चे को, फिर उन सब फूड्स को या फ्रूट्स को खाने की आदत पड़ती है, उनकी पाचन शक्ति मजबूत होती है। लेकिन आपको उनको ये धीरे-धीरे खिलाना पड़ेगा। जब आप खिलाओगे उनकी बॉडी हैबिचुअल हो जाएगी, उनकी पाचन शक्ति मजबूत होगी, फिर उनको इतनी दिक्कत नहीं होगी। फिर उनको ये सर्दी खांसी जुकाम जो हर वक्त बना रहता है, जब आप नहीं खिलाओगे तब आपके बच्चे ज़्यादा बीमार पड़े रहेंगे। लेकिन खाकर अगर बीमार पड़ रहे हैं तो इतनी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन आप उनको खिलाइए, भविष्य के लिए बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। बस आपको ध्यान रखना है अपने बच्चे की हेल्थ पर, ये ध्यान रखना है कि आपका बच्चा अगर बहुत ज़्यादा बीमार पड़ता है फिर आपको ये मीन्स बहुत ही कम क्वांटिटी में खिलाना है, लेकिन तभी खिलाना है जब आपके बच्चे स्वस्थ हों। बीमारी के टाइम पे नहीं खिलाना। जब मान लो बच्चे की रनी नोज़ हो रही है, जुकाम हो रहा है, खांसी हो रही है, आप उनको केला खिला रहे हो या अमरूद खिला रहे हो, तब बच्चे की तबीयत और बिगड़ जाएगी। वेट करिए, पेशेंस रखिए, आपका बच्चा ठीक हो जाता है। दोपहर के टाइम छत पर ले जाइए, धूप में बैठा कर आराम से खिलाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। थोड़ा-थोड़ा बच्चे को ज़रूर खिलाइए, लेकिन सीजनल फ्रूट सीजन में ही आएंगे, ऐसा नहीं है जो सर्दी में वो गर्मी में भी मिल जाए, ठीक है। तो इसलिए ज़रूर थोड़ा-थोड़ा अपने बच्चे को खिलाते रहिए ताकि आपका बच्चा उन सब चीज़ों को खाना सीखे, उनका जो पाचन है वो मजबूत हो, ठीक। तो मेरी एक यही छोटी सी कोशिश है। I hope यहाँ पर आपको कुछ हेल्प मिल पाई हो, तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर आपके लिए वीडियो लेकर आऊँगी जिसमें कि मैं आपको बताऊँगी एक, दो साल से तीन साल तक के बच्चे के लिए क्या-क्या होना चाहिए, ठीक है। तो my dear mommies, अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Okay, bye bye, take care.